नमस्कार, मेरा नाम है अमित और आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel urs df Agriculture. आशा करता हूं आप सब लोग अच्छे होंगे। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बालू या गिट्टी की माप कैसे निकालें। दोस्तों, बालू या गिट्टी को जब भी हम खरीदने जाते हैं तो क्षेत्र के हिसाब से ज़्यादातर जो रेट हैं वो सीएफटी के हिसाब से बताए जाते हैं, यानी कि पर क्यूबिक फिट में जितना बालू या सैंड आता है उसकी कीमत वह बताता है। और जहाँ पर वेट के हिसाब से यानी कि कुंतल के हिसाब से बताता है वहाँ हमें इसकी कैलकुलेशन करने की ज़रूरत नहीं होती। लेकिन जब आयतन के हिसाब से जहाँ पर काम होता है तो वहाँ पर हमें ये देखना होता है कि यह व्यापारी हमें कितना माल दे रहा है। तो इसी पूरे प्रोसेस को मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि किस तरीके से हम सीएफटी की कैलकुलेशन करेंगे। तो चलिए इसको एक एग्जाम्पल की सहायता से समझते हैं, लेकिन इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर ऑल नोटिफिकेशन पर सेट कर लें, जिससे कि आने वाली वीडियो की जानकारी आपको सबसे पहले मिल सके। मान लीजिए कोई दुकानदार आपको सौ रुपये पर सीएफटी के हिसाब से रेट बताता है। अब दोस्तों मान लीजिए उस दुकानदार के पास एक वाहन है जिसकी जो माप है वो इस तरीके से है। ये वाहन ट्रक या ट्रॉली कुछ भी हो सकती है, लेकिन इसकी एक माप मान लेते हैं जिसकी ऊंचाई है तीन फीट और जो लंबाई है वो चौदह फीट और जो चौड़ाई है वो सात फीट है। अब इसमें हमारी बालू या सैंड कितनी आएगी इसकी गणना कर लेते हैं। बालू या सैंड की गणना करने के लिए हम इसका आयतन निकालते हैं। आयतन हमारा होता है लंबाई गुणे चौड़ाई गुणे ऊंचाई। ठीक, हमारी ये यहाँ पे लंबाई कितनी है चौदह, फिर चौड़ाई कितनी है सात, उसके बाद ऊंचाई को हम रख देते हैं। इन सभी को कैलकुलेट करने के बाद दो सौ चौरानवे क्यूबिक फीट। अब ये दोस्तों हमारा इस ट्रॉली या ट्रक में जितना भी हमारा बालू आया था उसका आयतन निकल के आ गया। अब हमारे इस बालू का जो अमाउंट है यानी कि जो रुपए बन रहे हैं वो इस रेट से हम पता कर लेंगे। तो दो सौ चौरानवे गुणा सौ रुपये, क्योंकि पर क्यूबिक फिट के हिसाब से हमें सौ रुपये देने हैं, इसलिए हमें इसमें गुणा करनी पड़ेगी। गुणा करने पर जो हमारा अमाउंट आएगा उनतीस हज़ार चार सौ रुपये, यानी कि एक बार में लाए गए बालू की कीमत जो होगी वो उनतीस हज़ार चार सौ रुपये इस रेट के हिसाब से बनेगी।
अब दोस्तों कुछ लोग इस कैलकुलेशन को इतना लंबा चौड़ा करके आपको दिखाते हैं कि आप उसी में उलझ कर रह जाते हैं, और उस वीडियो में ये भी बताया जाता है कि आपको 1728 से भाग देना है। 1728 से भाग नहीं देना है जब आप इसकी लंबाई चौड़ाई किसी एक यूनिट में मेजर करते हैं। चलिए मैं 1728 से भाग देने का कारण भी बता देता हूँ इसी वीडियो में। 1728 से भाग देने का कारण ये रहता है कि यदि आप इसकी लंबाई चौड़ाई इंच में नापते हैं तो हमें उस कंडीशन में 1728 से भाग देनी पड़ेगी। अब दोस्तों मान लीजिए ये एक ट्रॉली है, इसमें सैंड भर के आना है। इसकी जो ऊंचाई है वो है तीन फीट चार इंच, ठीक है। इसकी जो लंबाई है वो है दस फीट दस इंच, ठीक। और इसकी जो चौड़ाई है यहाँ से यहाँ तक वो है पाँच फीट आठ इंच, यहाँ पे फिट होगा। कि लंबाई जो है हमारी दस फीट और दस इंच है। इसको हम इस तरीके से भी लिखते हैं, दस फीट और दस इंच। दूसरी वैल्यू है चौड़ाई, वो है हमारी पाँच फीट आठ इंच, और जब हम इसको सांकेतिक भाषा में लिखेंगे तो हो जाएगी पाँच फीट आठ इंच। ऐसे ही ऊंचाई जो है वो है तीन फीट चार इंच और इधर भी तीन फीट चार इंच। अब दोस्तों देखिए प्रत्येक डायमेंशन में हमें इंच और फीट दोनों एक साथ मिल रहा है। अगर हम इसका आयतन कैलकुलेट करेंगे तो हमें इस चीज़ को किसी एक यूनिट में कन्वर्ट करना होगा। दोस्तों हम इन तीनों डायमेंशन को इंच में कन्वर्ट कर लेते हैं, फिर उसी हिसाब से जो हमारी लंबाई है वो है दस फीट दस इंच, और इसे जब एक यूनिट यानी कि इंच में कन्वर्ट करेंगे तो दस फीट या एक फीट में होते हैं बारह इंच, यहाँ पे बारह से गुणा कर देंगे और प्लस ये दस इंच है तो दस इंच इसको लिख लेंगे। तो हमारा जो लंबाई है बर्तन या जो भी ट्रॉली की लंबाई है वो निकल के आती है 120 प्लस दस बराबर 130 इंच, ठीक है। ऐसे ही सभी वैल्यू हमारी इंच में कन्वर्ट हो गई हैं जो कि इस तरीके से है। लंबाई हमारी 130 है और जो चौड़ाई है वो हमारी अड़सठ इंच है और जो ऊंचाई है वो हमारी 40 इंच है। अब इसका आयतन निकालेंगे।
आयतन क्या होगा? लंबाई गुणे चौड़ाई गुणे ऊंचाई। हम सभी की वैल्यू यहाँ पे रख देंगे। 130, लंबाई 130 है और चौड़ाई 68 इंच है और ऊंचाई 40 इंच। इन सभी की गुणा करने पर जो वैल्यू आती है वो आती है पैंतीस छत्तीस डबल जीरो, यानी कि तीन लाख तिरपन हज़ार छः सौ इंच। अब ये जो वॉल्यूम हमारा आया है यानी कि आयतन आया है वो हमारा इंच में आया है। दोस्तों यहीं पर 1728 से हमें भाग देना होता है। वो क्यों देते हैं? क्योंकि ये वॉल्यूम हमारा इंच में आया है और जो रेट होता है वो हमारा फिट में होता है, क्यूबिक फिट में होता है, यानी कि सीएफटी में होता है। अब दुकानदार ने हमें सौ रुपये पर सीएफटी बताया, लेकिन हमने जो वॉल्यूम निकाला है वो इंच में निकाला है, यानी कि क्यूबिक इंच में निकाला है। अब इस क्यूबिक इंच को सीएफटी में कन्वर्ट करने के लिए इसको 1728 से भाग देते हैं। ये 1728 कहाँ से आता है? क्योंकि एक फिट बराबर होता है 12 इंच, ठीक। ऐसे ही जब हम यहाँ से एक इंच बराबर निकालेंगे, एक इंच बराबर निकालेंगे तो क्या निकलेगा? एक बटे बारह फिट। अब ये तो एक डायमेंशन की बात हुई, लेकिन इसमें कितनी है? तीन डायमेंशन की गुणा कर रहे हैं। जैसे कि हम ये फार्मूला लगा रहे हैं, ये वाला, यहाँ पर भी लंबाई है, यहाँ चौड़ाई है, यहाँ ऊंचाई है, तो हम तीन बार गुणा करेंगे। कितने से? एक बटे बारह की तीन बार गुणा करेंगे तो हमारा जो निकल के आता है वो एक बटे सत्रह सौ अट्ठाईस निकल कर आएगा यहाँ से, ठीक। फिर उसी अनुसार हम इसको फिट में कन्वर्ट करेंगे। फिट में कन्वर्ट करेंगे तो किस हिसाब से करेंगे? ये क्यूबिक इंच है तो इसको तीन बार लिख लेंगे, इंच गुणा इंच गुने इंच। अब एक इंच हमारा कितने के बराबर है? एक बटे बारह फिट के बराबर है। ऐसे ही ये इंच कितने के बराबर है? एक बटे बारह फिट के बराबर है। ऐसे ही ये वाला इंच कितने के बराबर है? एक बटे बारह फिट के बराबर है। जब हम इन सभी की गुणा करेंगे तो निकल के आएगा 1728 गुणे फिट का क्यूब। इसको कैलकुलेट करने के बाद जो वैल्यू आती है वो आती है दो सौ चार दशमलव बासठ नौ फिट क्यूब। फिट क्यूब को हम सी एफ टी यानी कि क्यूबिक फिट भी लिख सकते हैं। तो ये हमारा आ गया दो सौ चार दशमलव बासठ नौ सी एफ टी। अब हम यहाँ से रेट से मल्टीप्लाई करके बालू का रुपए भी निकाल सकते हैं, यानी कि एक ट्रॉली में हमें कितने रुपए देने पड़ेंगे। यदि आप किसी बर्तन या ट्रॉली को फिट में नापते हैं तो उसमें 1728 से भाग मत देना, और यदि आप बर्तन या ट्रॉली को इंच में मापते हैं तो उसे फिट में कन्वर्ट करना ज़रूरी हो जाता है, जिसके लिए हमें 1728 से भाग देना होगा। और फिट में कन्वर्ट क्यों करेंगे, क्योंकि हमारा जो रेट है वो फिट के हिसाब से आ रहा है। यदि हमारा जो रेट इंच के हिसाब से होता तो हमें 1728 से भी भाग करना नहीं पड़ता, क्योंकि हम सेकंड वाली कंडीशन में इंच में ही वॉल्यूम कैलकुलेट कर रहे हैं। यानी कि रेट जिस यूनिट में दिया होगा हमें वॉल्यूम भी उसी यूनिट में निकालना होगा, तब किसी कंडीशन में 1728 से भाग देनी नहीं होगी। आशा करता हूँ मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको सही लगी होगी। धन्यवाद।